Hello friends, welcome to tech by RP India YouTube channel. दोस्तों आरआरसी साउदर्न रेलवे में न्यू रिक्वायरमेंट आ चुकी है, जिसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको complete step by step full process बताने वाला हूं कि आप कैसे आरआरसी साउदर्न रेलवे का ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस आप सबसे पहले देख सको। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं आरआरसी एसआर रेलवे अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ पे न्यू रिक्वायरमेंट आई हुई है, जिसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है एक अक्टूबर 2022 से और इसका लास्ट डेट होने वाला है 31 अक्टूबर 2022 तक। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो दोस्तों, यहाँ पे जनरल ओबीसी ईवीएस के लिए यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ की फ़ी लगने वाली है। वहीं एससी एसटी और पीएच कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई फ़ी नहीं है और यहाँ पे ऑल कैटेगरी फीमेल्स के लिए भी यहाँ पे कोई फ़ी नहीं है। एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों, यहाँ पे 15 से 24 वर्ष के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो दोस्तों, यहाँ पे टोटल 3150 पोस्ट आई हुई है, जिसका आप वैकेंसी डिटेल्स आप चेकआउट कर सकते हैं सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम की वेबसाइट पे। उसके बाद दोस्तों, यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट लिंक्स मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन का भी लिंक मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाएगा और इनकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों, फॉर्म अप्लाई करने से पहले इनका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रीड आउट कर लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। दोस्तों, यहाँ पे मैं अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। उसके बाद देखिए, यहाँ पे आपको रजिस्टर और लॉगिन दो ऑप्शन मिलेगा। आपका अकाउंट नहीं है तो आपको यहाँ पे रजिस्टर बटन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप रजिस्टर बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों, यहाँ पे आपको अपना यूनिट सेलेक्ट कर लेना है। यूनिट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अप्लाइंग, यहाँ पे आपको पोस्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है कि आप यहाँ पे फ्रेशर हैं या फिर या आईटीआई है, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे आईटीआई कर ले रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे अपना डिवीज़न सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों, यहाँ पे आप क्लिक करके click here to full notification यहाँ पे क्लिक करके इसका आप जो भी पोस्ट अप्लाई कर रहे हैं उसका यहाँ पे क्लिक करके आप इसका फुल नोटिफिकेशन एक बार चेकआउट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट पेज पे आपको क्लिक कर लेना है।
जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, इसे आपको रीड आउट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको चेक मार्क पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको click here to fill new application form पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ऐसा कुछ इंटरफेस नज़र आएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको फिर से यहाँ पे आपको जो इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं इसे आपको रीड आउट करना है। उसके बाद यहाँ से आपको चेक मार्क पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे proceed to fill application form पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना नाम इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना फादर्स का नाम इंटर कीजिए। उसके बाद यहाँ पे नेशनलिटी सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना रिलीजन सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे मैरिटल स्टेटस, उसके बाद यहाँ पे अपनी कम्युनिटी सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी इंटर करके आपको यहाँ पे प्रोसीड टू नेक्स्ट पेज पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ पे इंटर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद यहाँ पे अपना पिन कोड इंटर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना आधार नंबर इंटर कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है। दोस्तों यहाँ पे फ़ोटो का आप साइज़ देख लीजिए, जो कि यहाँ पे साढ़े तीन सेंटीमीटर बाई यहाँ पे साढ़े चार सेंटीमीटर होना चाहिए। और यहाँ पे जो है फ़ोटो आपको दो महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे फ़ोटो का साइज़ जो है पचहत्तर के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और फ़ोटो यहाँ पे जो है आपका जेपीजी या फिर जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए। फ़ोटोग्राफ अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड टू नेक्स्ट पेज पे आपको क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना क्वालिफिकेशन डिटेल्स देना है। तो यहाँ पे सबसे पहले अपना टेंथ का यहाँ पे डिटेल्स इंटर कर लीजिए। तो यहाँ पे अपने कॉलेज का नेम, उसके बाद यहाँ पे बोर्ड यूनिवर्सिटी का यहाँ पे नेम इंटर कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना पासिंग ईयर, उसके बाद यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर इंटर कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको इंटर करना है आइडेंटिफिकेशन मार्क। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आर यू पर्सन डिसेबल, अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे आप एस या नो कर सकते हैं। देन यहाँ से आपको प्रोसीड टू प्रीव्यू एप्लीकेशन पे आपको क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों आपके फॉर्म का प्रीव्यू पेज ओपन होके आ चुका है। अब आपने जो भी डिटेल्स फिल किया हुआ है उसे एक बार आप चेकआउट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इस डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको click here one time password पे आपको क्लिक कर लेना है।
अब दोस्तों आपके।
आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी कोड जाएगा। उस ओटीपी कोड को यहाँ पे आपको एंटर करके यहाँ से आपको फाइनल सबमिट कर लेना है। फाइनल सबमिट करने के बाद आप यहाँ से आप अपना फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.